हेलो एवरीवन, मैं हूँ Meera patel और आप देख रहे हैं Meera Patel flavour and taste. तो आज हम बनाएंगे साबूदाने की बहुत ही टेस्टी सी कुरकुरी पकौड़ियाँ और वड़े। तो चलिए इसको बनाना शुरू करते हैं। तो इसके लिए मैंने लिया था दो कप साबूदाना। मैंने इसको साबूदाने को अच्छे से वॉश कर लिया था और इसको चार घंटे के लिए भिगो दिया था। तो ये बहुत अच्छे से सॉफ्ट हो गए हैं। मैं इसको फोड़ करके दिखाती हूँ, ऐसे ही फूट रहे हैं। तो ये ऐसे ही फूटने चाहिए, बिल्कुल मैश होने चाहिए। तो हमें ऐसे ही साबूदाना चाहिए। तो चलिए साइड में रखते हैं इसको। और मैंने एक कटोरी मूंगफली ली थी जिसको मैंने रोस्ट कर लिया था अच्छे से। अभी हम इसके छिलके निकालेंगे। उससे पहले हम इसमें क्या डालना है वो देख लेते हैं। तो मैंने ढेर सारा हरा धनिया लिया, बारीक कटी हुई तीन चार हरी मिर्च लिए और ग्रेट ग्रेट किया हुआ अदरक लिया है एक चम्मच। तो इसके लिए हम चटपटा सा चटनी पीसेंगे अपना। तो मैंने एक कप हरा धनिया लिया और इसमें चार पांच करी लीव्स लिए। करी लीव्स का टेस्ट बहुत अच्छा आता है चटनी में, अगर आप नहीं डालना चाहते हैं तो मत डालिएगा। और इसके साथ हम लेंगे आधा इंच अदरक का टुकड़ा और दो मैंने मिर्ची तोड़ करके लिए। और इसमें हम एक टमाटर कट करके डाल देंगे। मैंने बड़े साइज़ का टमाटर लिया है। टमाटर का टेस्ट चटनी में बहुत ही अच्छा आता है। और इसके साथ लेंगे हम एक चम्मच सेंधा नमक। सेंधा नमक उपास का है तो हम उपास के लिए बना रहे हैं तो सेंधा नमक डाल रहे हैं। तो मैंने दरदरी सी एक चटनी पीस ली है इसकी। तो ये चटनी हमारी तैयार है। तो बाद में हम इसे वड़ों के साथ सर्व करेंगे। तो चलिए बनाना शुरू करते हैं। तो मैंने तीन मीडियम साइज़ के बॉयल आलू लिए। ये मैंने पहले से ही बॉईल करके रख लिए थे। तो ये मीडियम साइज़ के आलू हैं। तो अभी हम इसके साथ इसमें जार रखेंगे और जार में हम साबूदाने को पीस लेंगे। तो साबूदाने को हमें एकदम बारीक नहीं पीसना है, हल्का सा दरदरा पीसना है। इसमें हमें पानी भी यूज़ नहीं करना है। हमें मेहनत ज़्यादा ना लगे, हाथ से ज़्यादा मैश ना करना पड़े, इसलिए हम इसको मिक्सर जार में एक बार घुमाएंगे। तो देखिए मैंने इसको पीस के रेडी कर लिया है। ज़्यादा पीसा नहीं है, एकदम दरदरा सा पीसा है। साबूदाना थोड़ा खड़ा भी है, थोड़ा सा इसमें बारीक भी है। तो बस ऐसा ही चाहिए हमें। तो अभी हम इसको एक बाउल में निकाल लेंगे। तो साबूदाने को मैंने दो बार करके पीसा है क्योंकि एक बार में नहीं आ रहा था। तो सभी को हम निकाल लेंगे। तो मैंने निकाल लिया और हाथ से अच्छे से एक बार इसको मैश कर लिया था। और बॉइल्ड आलू डालेंगे इसमें हम तीन जो हमने बॉईल किए थे, इसको भी हम मैश करके अच्छे से डाल देंगे इसमें। और इसमें डालेंगे ढेर सारा हरा धनिया। उसके बाद डालेंगे हम इसमें बारीक कटी हुई हरी मिर्च। अगर आप तीखा नहीं खाते हैं तो कम भी कर सकते हैं। और मैंने करी पत्तों को बिल्कुल बारीक बारीक कट कर लिया था। छोटे छोटे टुकड़ों में मैंने करी पत्ते डाले हैं और एक चम्मच ग्रेट किया हुआ अदरक डाला है।
और अभी साइड में हम ये जो पीनट्स है ना, इसको जो मैंने रोस्ट करके रखा था, इसको मैंने एक प्लेट में निकाल लिया है। इसके हम छिलके उतारेंगे। तो आप कच्ची मूंगफली का भी यूज़ कर सकते हैं। कच्ची मूंगफली को एकदम दरदरा पीस लीजिए या बारीक पीस लीजिए। मैंने इसको रोस्ट किया है। तो सभी छिलकों को हमने निकाल दिया है। देखिए तो मैंने इसको मिक्सर जार में पीस लिया है। मैंने दरदरा पीसा है, थोड़ी मूँगफलियाँ खड़ी खड़ी है और थोड़ी बारीक है तो मैं ऐसा ही पेस्ट चाहिए। तो इसको भी हम मूँगफलियों को डाल देंगे इसमें। इससे बहुत अच्छी बाइंडिंग बन जाती है और हमारे पकौड़ियाँ जो फूटेगी नहीं। तो अगर आपकी पकौड़ियाँ फूटे बनाते वक्त तो आप थोड़ी सी मूँगफली, कच्ची मूँगफली को बारीक पीस करके डाल दें ताकि उससे बहुत अच्छी बाइंडिंग बन जाए पकौड़ियों की। तो हम डालेंगे इसमें स्वाद अनुसार सेंधा नमक। थोड़ा सा हम डालेंगे इसमें आधा चम्मच जीरा और आधा चम्मच डालेंगे हम काली मिर्च का पाउडर। तो इन सभी को हम अच्छे से मिक्स करेंगे। तो हमें अच्छे से मैश कर लेना है, बहुत अच्छे से मिक्स करना है, काफ़ी देर तक इसको अच्छे से मैश करते रहना है ताकि इसकी बहुत अच्छी बाइंडिंग बन जाए और तेल में जाने के बाद हमारी पकौड़ियाँ फूटे नहीं। तो देखिए मैंने अच्छे से मैश कर लिया है तो मैंने पकौड़ियों का बैटर बनाया है। तो अभी हमने गैस पे तेल रख दिया है। तेल मेरा गर्म हो चुका है, हाथ में हम ऑयल लगाएँगे और पकौड़ियों को छोटे छोटे पीसेस में करके डालेंगे। तेल गर्म हो चुका है। तो छोटी छोटी पकौड़ियाँ करके डालेंगे क्योंकि ये फूलने के बाद बड़ी हो जाती है। तो अभी मैं आपको पकौड़ियाँ बनाकर दिखा रही हूँ, बाद में हम वड़े भी बनाएँगे। तेल को मीडियम टू हाई के बीच में रखना है, बिल्कुल एकदम लो भी नहीं करना है, हाई भी नहीं करना है, मीडियम से हाई थोड़ा रखना है गैस को, ताकि हमारी पकौड़ियाँ अच्छे से पक जाए। और अभी इनको डालने के बाद हमें छेड़ना नहीं है, बस जब ये नीचे से लाल हो जाए तब हम इसको अल्ट पलट के फ्राई करेंगे। तो जब ये फ्राई हो जाएँगी ना तो ऊपर से खुद ही इनका कलर चेंज हो जाएगा और दिखने लगेगी, ऊपर आ जाएगी पकौड़ियाँ तेल के ऊपर। तो देखिए हमारी पकौड़ी रेडी है और एकदम क्रंची कलर आ गया है। तो ऐसे ही करके हमने वड़े भी तैयार कर लिए थे। तो ये वड़े मैं आपको दिखा देती हूँ। तो ऐसे ही करके हम एक एक करके सभी वड़ों को डाल देंगे। तो हम इसमें चार से पाँच ही वड़े डालेंगे, क्योंकि चिपक जाते हैं कढ़ाई में जाने के बाद एक दूसरे के साथ, तो हम ज़्यादा नहीं डालेंगे और फूटने का भी डर रहता है, इसलिए थोड़ा सा कम ही डालेंगे।
तो इसको हमें छेड़ना नहीं है, नीचे से अच्छे से जब तक पक ना जाए तब तक हम इसको पलटेंगे नहीं, क्योंकि ये फूट सकते हैं। तो देखिए, पकने के बाद ये ऐसे दिखने लगेंगे खुद ही। उसके बाद हम इसको पलटेंगे। ये चिपक जाएँगे, कोई बात नहीं, हम चम्मच की हेल्प से इनको अलग कर लेंगे। तो देखिए, अलग कर लिया है और ये चारों तरफ़ से अच्छे से लाल हो जाए, तब तक हम सेकेंगे। तो अगर आपको और ज़्यादा क्रंची करना है और ज़्यादा लाल करना है तो आप लाल और भी कर सकते हैं, इनको क्रंची कर सकते हैं। बट मैं इतना ही रख रही हूँ, इतने ही ठीक है, क्योंकि बाद में ये कड़क और टाइट हो जाते हैं तो नॉर्मली हमें इसको फ्राई करना है, अंदर से एकदम सॉफ्ट और ऊपर से क्रंची। तो देखिए ये भी वड़े हमारे रेडी है। तो देखिए हमने वड़े बनाकर सर्व कर लिए हैं हरी चटनी और दही के साथ। और दही के साथ खाइए, चाहे हरी चटनी के साथ खाइए, खाने में बहुत ही टेस्टी लगते हैं। तो देखिए वड़े हमारे कितने क्रंची तैयार हुए हैं और मैं आपको पकौड़ियाँ भी दिखाती हूँ। अगर आपको वड़े बनाने का मन ना करे तो आप ऐसे ही फटाफट से पकौड़ियाँ भी निकाल सकते हैं। तो पकौड़ियाँ भी हमारी बहुत अच्छी बनी हैं। तो आपको मैं एक पकौड़ी फोड़ करके दिखाती हूँ। देखिए, अंदर से एकदम सॉफ्ट और ऊपर से एकदम क्रंची बनी है। खाने में भी बहुत ही टेस्टी लगती है और सभी पकौड़ियाँ बहुत ही अच्छी तैयार हुई हैं। तो अगर आपको मेरी रेसिपी अच्छी लग रही तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और जो साइड में बेल आइकन है ना उसको भी ऑन कर दीजिए ताकि आपको मेरे वीडियोस के न्यू न्यू नोटिफिकेशंस मिलते रहें। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट रेसिपी में, नेक्स्ट वीडियो के साथ। Bye bye.